जेल की अंडा सेल में रखा जा सकता है डॉन को सुप्रीम कोट और हाई कोट में जजों की नियुक्ती मामले में केंदर का सुप्रीम कोट को सुझाव पारदर्शी वो नियुक्ती की निर्भारित प्रकृरिया वर्षिष्टता के नाम पर मेरिट ना हो दर्कनार आस एंशूर्ता की खिलाफ मार्च को लेकर सोनिया पर जेटली का निशाना कहा शांती और सोहार्थ का बना हुआ है मौहौल गांधी स्मृति से राश्टपती भवन तक सोनिया राहू करेंगे मार्च जैनियू पर संग का बड़ा हमला पांच जन्ने में लिखा नहरू और इंद्रा के अजेंडे को आगे बढ़ाया केमपेस में देश द्रोहियों का तबका हुआ तयार कॉंग्रेस का बयान पत्रिकार पर करें मानहानी का खिए आखर दोर से ठीक पहले लालू का मोधी पर बड़ा हमला कहा विहार में पी-म को छटी का दूद दिला देंगे याद राम प्रिपाल का फलटवार जनता की से याद दिलाएगी छटी का दूद देखेगा आप नगर निगम के फंड को लेकर बीजेपी और केजरिवाल में जंग पार्टी पार्शितों समेथ तीनों निगमों के मेर ने किया केजरिवाल का घेराव फंड की मांग को लेकर बनाया दबा महराश्च के परियावरन मंत्री रामदास कदम पर अंभीर आरोप भाई सदा कदम ने रामदास से अपनी जान को बताया खत्रा मुंबई के सम्दार अगर पुलीस स्टेशन में दर्च कराई शिकाए और हर्याना के कुरुक्षेतर में नकली मरीजों के गौरक धंदे का परदा फाश अस्पताल को युनिवर्सिटी बनाने के लिए पेश किये नकली मरीज स्वास्ते मंत्री जान्च कराने को तेया नमस्कार स्वागत है आप सभी का कल आज और कल में आपके साथ मैं हूँ कंचन शर्मा और मेरे साथ है देश के जाने माने जोतीशे आचारया अचारया प्रसोतम कुमार्शाफरी जी आई ये सबसे पहले कारिकरम में इनका स्वागत करेंगे आचारिय जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका शोव में धन्यवाद बहुत ही एहम जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं सबसे बड़ी बात तो आज बहुत ही शुब दिन है आज अहोई एस्ट मी है यानि कि अहोई माता की पूजा जो है आज के दिन की जा रही है और वरत भी महिलाओं ने किया हुआ है क्योंकि कहा जाता है कि आज के दिन महिलाएं जो है अपने संतान की जो है सुरक्षा उनकी उम्र को लेकर के और साथ यसाथ भविश्य में किसी भी तरह की कोई भी कठिनाईयों का सामना उन्हें ना करना पड़े इसके लिए वरत करती है लेकिन आज आज आपको आचारे जी बताएंगे कि कैसे अहोई माता को आप प्रसंद करें और साथ यसाथ ये भी बताएंगे कि कुंडली में आकर वो कौन से योग होते हैं जिसके वज़ा से आपके संतान की सेहत बिगड़ती है तमाम एहम जानकारियां आपको देंगे आगे लेकिन चलिए सबसे पहले हम सुरेंगे आज की विशेश दिवे स्थुती जिसे सुनने मातर से आपके पाप कड़ते हैं ओम सर्ववाधा विनिर्मुक्तो धनेधान्य सुतानिचा मनश्यो मत प्रसादेना भविश्यति नसंसया आज हम एक इस्वर से कामना करते हैं कि आज हमारी जो संतान है सर्व बाधाम विनिर्मुक्तो सभी बाधाओं से मुक्तो धनधान से परिपूर्ण हो और भविश्य में कभी किसी प्रिकार का कोई संसय या दुख या तकलीब कष्ट ना आये परमात्मा ऐसा आसिरबाद और आचारी जी जान से प्यारी होती है औलाद हर माता-पिता के लिए और माता-पिता चाहते भी हैं कि जो उनके संतान है उन पर कभी बे कोई कस्ट ना आए लेकिन आहुई माता की पूजा से किस प्रकार संतान की रक्षा होती सबसे पहले तो आप से जानना चाहेंगे बा करकी हमारी माताईं बहने रखती है अपनी संतान की रक्षा के लिए कि होई माताँ ऐसा आशिरबाद प्रदाण करें और कहते हैं कि माता पिता का पुन्य या पाप दोनों ही संतान को लगता है तो इसलिए ब्रित माताईं रखती है कि हमारे जो बच्चे का सेहत है वो अच्छी रहे किसी गलग किसी गत में ना जाएं कोई बुरी आदत ना बाड़े हर तरह से रखती है इसलिए अहुई माता का रखत रख करके और सायकाल उस ब्रित का पराइन करती है और उनसे उस पर बहट करके प्रातना करते हैं कि अहुई माता हमारी संतान की हर तरह से रख्षा करता है जी हा तो मा रख्षा करती है और आपके संतान को दिरगायू बनाती है लेकिन आपको बता दें कि संतान बार-बार बिमार पड़ती क्यों है कुंड़ली से यह योग हम आपको आगे ब बात करेंगे लखीम पुर से हमारे साथ सुनीता जुड़ी है सुभागत है आपका शो में बताएं अपने बारे में और सवाल पूछें आप नमस्ते में नमस्कार टेड़ा माचारी जै माभवती खर मुझे अपने बारे में पूछना गुछी जी बताएं बताएं मेरी डेट आप बर्त है 11 3 79 11 3 79 समय और समय सुवह आठ से साड़े आठ की वीच में सुवह या रात का सुभागी सुवह का मार्निंग का जन्विस्थान जन्विस्थान यूपी बढ़े लिए जी क्या जानना चाह रहे हैं जी मैं जानना चाह रही है मेरी उसमें कुंड़ी में सरकारी योग है लोकडी का नहीं है और आर्थी किस्तिती कब तक सही होगी रभिवार का दिन पढ़ रहा है आपका और देखते में इस लगन करकर आशी बन रहा है शूर में के तुब बहुत अच्छा योग बन रहा है गौर्मेंट का परंतु पीछे आपकी गौर्मेंट जॉब लगते लगते रह गई और उसकी बज़े बता दूँ कि आपका जो बुद है वो अस्त होकर के बैठा है बुद बानी का प्रमोशन करता है और फेस का प्रमोशन करता है और बुद यहाँ पर बैएस में अस्त होकर के मीन राजिका बैठा है तो सिंपल से उपाए कि पाज बुदवार गड़ेश ज हैं और आज हम आपको बता रहे हैं कि किस परकार अहुई माता को प्रसंद करके आप हैं उन्की सेहत में जो है वो उन के सेहत अच्छी रहेगी लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कुंडली के माध्यम से कि क्यों संतान की पर बार-बार बिगरती है क्यों वो भीमार होते हैं आए पहले आपको बजाते है के कुंडली के अंदर में ऐसे ग्रह होते है जो हमारी सेहत को बार-बार ख्राब कर देते हैं जैसे ऐस让 म के साथ में है मंगल बैठा हो और अलबिर अजल रही हो तो भी ऐसे योग आपके जीवन में आ जाते हैं कश्टकारी योग आते हैं कि आपकी सेहत को खराब कर देते हैं यहां तक कि कि मारकेश तक बना देते हैं यानि हमें बहुत ज़्यादा सीरियस भी होना पड़ जाता है ओई राहू की महादासा चल लिए हो या राहू नीचका हो तो ऐसी अवस्था में भी आपकी सिहत ठीक नहीं रहती है इसके लिए आपको चाहिए किसी सोयोग व्यक्ती जोटसी के पैस में जाएं और जोटसी या परामर्स लें आप जैसे चिकतसी या परामर्स लेते हैं ऐसे ही जोटस कोई हमारी और आपकी बनाई नहीं है इस आख्छात जब सूर का उदय हुआ था चैंद्रमा का उदय हुआ था मनशों की रचना की गए थी तब से जोटस सास्तर बना हुआ है और गत्ति उसी के अनकूर चलता है तो कहने काई परामर्स लेकर के ही आगे रास्ता देखना चाहिए जी हाँ आपके संतान बिमार है और आपको उसकी चिंता सताई जा रही है तो हम आपको बता दें कि इसकी पीछे कहीं न कहीं आपके कर्म भी जिम्मेदार है माता पीता के कर्म जो हैं हेलो मैम, पंडी की रादे रादे, जै मा बगवती, जी मैं अपने बारे में जाना चाहते हूं, जी बताएं डेट अफ पर्ग, 16, 11, 87, जी, राद के तीन पचास का दिल्ली का जना मैं, जी, क्या सवाल है मोनिका आपका, जी मैं जाना चाहते हूं, शादी कब होगी, लड़क काल सर्फ से पीड़े थें, जिसके कारण आपके विद्या विभाहे केरियर, तीनो छेद प्रभावी नारा, केरियर भी हम कहेंगे, तो श्ट्रगल भरा रहेगा, और मैरेज लाइप भी हम उतनी अच्छी नहीं कह सकते, जो तसी हुआ ही है, जो सपष्ट बूले, कई का है, जीवन मध्यम गतिका रहेगा, सूर भी आपका नीच का है, गुष्टा क्रोध की आपको अधिकता रहती, तो अभी समय है, बाद में वही होगा, कि आते दिन पाच्छे गए, किया नहरी से होगे, तब पस्ताय होती क्या, चिडिया चुगई के, आप गुर्य चंडा और जो ज़्यादा सोच रही है, यह आपका कम हो जाएगा, जी हाँ, और चली अब आप सबको बताते हैं, कि क्यूं आपके संतान बिमार रहती है, इसकी पीछे आपके कर्म भी जिम्मेदार है, तो वो कौन से कर्म है, जिनकी वज़ा से बच्चे बिमार होते हैं, आईए पूत पिता के भाग, यानि माता पिता जो कर्म करते हैं, उसका जो परणा में बच्चों को मिलता है, यह जी माता पिता अपने से बड़ों का आदर या सेबा नहीं करते, यह भी बच्चों के कष्ट का कारक बन जाता है, यह जी माता पिता ने किसी के साथ में छल कपट तो वो भी बच्चों की सेहत के लिए हानिकारक हो जाता है अगर माता पिता ने किसी जरूरत मन्द आरे आपके घर में कोई अभ्यागत आ गया दो रोटी का भूखा है आकर कि उसने जोली फैलाई और आपने मूह मेड लिया तो ये भी संतान के लिए कष्ट का कारक बन जाता माता पिता के कर्मों के कारण ही सीधा-सीधा जो असर होता है वो संतान की सेहत पर पर दरसज्कों हम लोग ये चीजे जो बताते हैं इसको आप गौल से सुने बस नहीं सुनने के साथ में मनन्न करें कि इन कर्मों को हम सही करें तब ही हमारा यहां पर आना सही है और आपका जो बहुमूल समय देकर के इस सो को देखते हैं, तब आपका सो भी देखना भी आपके लिए है, इन चीजों को नोट कर लें, रिकॉर्ड कर लें और इस पर अमल करें, आप देखिए कि आपके घर में किस तरह से सुख और संपती, संतान सुखी रहेगी और लक्षमी दिगर बुलाए सीधे आपके घर में आएगी, परन्तु मेरे कहने से कुछ नहीं होगा, जो होगा सिर्फ पे सिर्फ आपके करने से होगा, जी हां, वक्त हो गया है यहां पर एक ब्रेक का, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले आपको बताना चाहेंगे कि कल सुभा 8 बचे हम आपके लिए क्या खास ले कराएंगे, तीन ग्रहों की जो तिगडी बनी हुई है, कहीं न कहीं आप पर हावी हो रही है, हर राशी के जातक पर इसका प्रभाव होगा, वो भी नाकरात्मक, बचना चाहते हैं तो उपाए कल सुभा 8 बचे हम आपको देंगे, फिलाल अभी आप दे अंकूर नमक, इसके कड़ कड़ में है शुद्धता और सही मात्रा में आयो डीन, अंकूर नमक, असली नमक, नमक कम ही खाए, पर अच्छा खाए खुशिया मनाने में कुछ तर्द होता है, कुछ तर्द सिखाने में भी होता है, पर इस दर्द से रुपना क्यों, एक्सपोर्ट है ना वॉलनी, डॉक्टर्स का भरोसे मन्द, इसका क्विक अब्सॉम नैनोजल फॉर्मिला बिना मसाज के दे आपको इंस्टिंट और लंबा आराम वॉलनी, इसके आगे दर्द क्या चीज़ है, अब आए किसी भी दर्द से जीत, वॉलनी के साथ बंदर देखा, हाथी देखा, भारा सिंघा, और चीतल देखा, मौगली के जंगलों में शेर खान को देखा बच्मडी सत्कुरा का अजूबा, भोपा लेक में सूरज डूबा, मंडू का जहाज महल और मार्बल का पाहाड देखा महाकाल मंदिर में पूजा, फोटों कीचा जाके खोर्चा, गौली अरके किले में बढ़का, खजुराहों ने देदिया जटका दीदा दीदा, दीदा दीदा, पूर्वजों को मिलने जुलने, जा पहुँचा मैं भीम बेटका रेन की चुक-चुक संते शंते, आप शगा मैं साँची स्थूपा साँची की शांती मैं खुद के अंदर जांके देखा दिदूस्तां का दिल रखा, हिंदूस्तां का दिल रखा, हिंदूस्तां का दिल ल।खा The Heart of Incredible India, Madhyya Pradesh Introducing two new fragrances from Engage Teo Sprays Give in to the language of love ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है तो अहोई अश्चमी है आज चाहते हैं कि आपके संतान बिलकुल स्वस्त रहे और कभी कोई आच उन पर ना आए तो आज संध्या के समय आपको विशेश विधी से अहोई माता की आपको पूजा करनी है तो सही पूजा विधी हम आपको बस बताने ही वाले हैं लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे आज के हमारे लगी कॉलर से तो चलिए लगाते हैं एक कॉल लगी कॉलर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं स्वागत है आपका शो में अपना नाम स्थान पहले बताएं आप नमस्ते मैं अचार जी सशान गंदवट आपको कर रहा हूँ जय मा भगवती बहुत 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 बधाई आपको कि आप लगी बिनर बने हुए हैं यह मेरा सभाग है कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ मेरा नाम बीवे करूना गुए मेरा डेट ओव बर्स 17 फरवरी 1909 बीवे कि ची जहां से बात कर रहे हैं आप मेरा टाइम है में बारा बच के दस मिनट दो पहर में आपने डेट ओव पर्फ नोग सर्दी नहीं जी मैं और जर्मस्तार कहां का बता है बिहार का की पढ़ पढ़ देन पढ़ रहा है आपकी ब्रिश्छ लगन को मिधूनरासी है सनी की दसाथी आप का टाइम अच्छा आ गया है चुकि बारा नॉम्बर के पस्चाद आपके जीवन में बिलकुल दिन और दिसा बदल जाएंगे आटोमेटिकली चुकि बुद्ध आ रहा है भागेश का बुद्ध है परंत कुंडली में सूर ग्रहन है जिसके कारण सिछाप की अधूरी रहेगे केरियर में भी बादाए रहें और परिवारिक मान सम्मान सपोर्ट में भी कमी है इसलिए सूर ग्रहन दोस्की सांती कराएं और पाज वुद्ध वारे कच्ची पालक अपने सिर से साधवार उतार करके गाय को खिलाएं और गड़ेश जी की आराधना करें तो आपके जीवन में परिवारतर आ जाएगा जी हाँ और चलिए अब आपको बताते हैं आज के जो संध्या के समय आपको एक पूझा करनी है अहोई माता को प्रसन करने के लिए क्या है वो सही पूझा विद्धी आईए, सबसे पहले ये बताते हैं सबसे पहले माँ भगवती को आराधना करना के माँ अहोई माता हमारे बच्चों को ऐसा आशिरबाद देना के धन और धान में कमीरना रहे धन मतलब लक्षबी धन मतलब संतान उनसे भी यही कामना करते हैं और साथ में रोली मोली चावल पुश्प धूब दीप दिखाना है और साथ में हरी मोली पत्ते सहद जो हो और गन्ने एक गन्ना उले करके और जो घर में बने हुए पकवान हैं वो अहोई माता को अरपित करे और अहोई माता के सामने रख करके एक तिल के तेल की जूत जगा करकी परात्ना करें के माता इन संतान का जो भार है अब वू तुमारे उपर है और हाथ जोड लीजिए तो कहते हैं कि पत्रम पुश्पम फलंतोयम जो में भकताय प्रच्छती भगवान सिर्फ भाव के भूके होते वह इतने में यह ऐसा असिरबाद आपको मिल जाता है कि जर्म जर्मान तर आपकी जो संतान है बिलकुल सेहत मंद रहती है किसी प्रिकार की कोई बाधा नहीं आती है जी हां और सबसे खास उपाए जी हां संतान की सेहत पर कभी भी कोई परशानी ना आए बच्चा बिलकुल स्वस्त रहे आपका इसके लिए खास उपाए हम बस आपको देने वाले हैं सीक्रेट नंबर भी आपको मिलेगा लेकिन सरोज जुडी है स्वागत है आपका शो में कहां से बात कर रही है पहले यह बताए नमस्कार जी मैं सरोज यादो पंच कूला चंडिगर के पास से बहुत जी बताएं अपनी डेट ऑफ पर्थ जी मैं मेरी बेटी के बार में जी बताएं क्या सवाल है आपका मैं गुड़ियां की पढ़ाई कैसी रहेगी और वो अपने पैरों में डर्थ बताती है अभी तक तो अच्छा पढ़ रही है मैं चाहती हूं कि मतलब आगे भी अच्छा पढ़े है अपने आप स्टेंड कर जाए और बच्ची संसकारी रह अच्छा पर बताएं में इस लगन मिथों राशी बन रही है बच्ची की और सरी में बुद्ध चल रहा है थोड़ा सा ग्रहन दोस है चंद्रमा और रहुका तो ग्रहन दोस की सांती करा जिसके कारण इसको जुखाम खासरी की सिकायत रहेगी पैरों में इसकी दर्द साथ में बुद्ध और शूर के लिए थोड़ा बुद्धवार के दिन गाय को हरी घास और शूर के लिए गुड़गे हूं का दान करें यह छोटे-छोटे-चोटे उपाय करते तो लिए जिया और आईए बापको देते हैं आपका वो नंबर 24 घंटे के लिए जिसे रखना हैं आपको सीक्रेट और ऐसा करने से आपके भाग्ये में होती है व्रीथी जे हां आज एक नंबर बालों के लिए होगा तीन दो के लिए 45 तीन के लिए 11 और चार के लिए 99 पांच के लिए 89 और 6 के लिए 12 साथ के लिए 51 और आठ के लिए 33 नंबर और 9 के लिए 81 इसको सीक्रेट ही रखना है अपने पेपर में लिख करके पॉकेट में रखें अगले दिन किसी पवित्र ब्रक्षित्यादी पर रख्ष जी कि जमशेथ पूर से नंदलाल है स्पागत है आपका शोव में बताएं अपने बारे में और सवाल पुछे हैं आप अपिजय का गौर्शन नाम है जी उनीत उनीत संपर्क तूड़ चुका है इनका आप मेल भी कर सकते हैं मेल आइडी है हमारी कल टू पीम एच लाइव इंडिया डॉट टीवी मेल के जरिये भी आपके समस्या का समधाना आपको मिलता है और और आगे चलिए आपको देते हैं वो महा उपाए भी अचारी जी जिसका सब्सक्राइब कर रहे हैं सभी माताएं चाहते हैं कि उनकी जो पत्ता ले लेते हूं उसमें साथ लॉंग रखते हैं और बच्चे के सिर से जितनी संतान हैं उनके सिर से साथ बार उतार करके और उसको बंद करके पीपल के पेड़ में रख दें और साथ मैं घर में एक तिल के तेल की जोद जगाएं जो कम से कम आधा घंटा जले फिर देखिए कि आपके संतान मैं कभी किसी प्रिकार का सेहस से रिलेटेट कोई प्रॉब्लम नहीं रहे जी हां पुश्पा जुड़ी है सिवीच पुश्पा जी स्पागत है आपका शो में बताएं अपने बारे में और सवाल पुछें आप मैं अपने पती के बारे में पुशना चाहिए जी बताएं जनम बितारी दो जून 1986 टाइम रात को छे से बारा तक तान नासिक है जी क्या सवाल है आपका जी उनके और मेरे विजबनती नहीं वो मदीरा से बन करते हैं और उनका काम आच्छा नहीं चलता उन्हें किस तरह में काम करने चाहिए बताएं देखिया आपर कहूंगा कि बिश्चिक लगन और मीन राश बनाएं आपकी पती का जो सब्तमेश में आ रहा ब्रेस रासिका है तो ये गलत संगत का सिकार होते हैं और काम यदि ये कंपूटर हार्वेर से रिलेटेड काम करेंगे तो ज्यादा इनको लाब मिलेगा परन्तू इनके लिए शूर ग्रह की सांती करा दें तो ये मद्रे का सिबन बिलकुल सिबन्द कर देंगे जब जो ज्यान आ जाएगा तो आटो मेर्टेक जो नकारात्मक चीज़े हैं वो खतब हो जाए तो ये उपाए हैं इनको आपकरते हैं तो लाब मिल जाता है जी और बेल काओं से हमार साथ सोनिया जुड़ी है स्वाकत है आपका शो में बताएं अपने बारे में और सवाल कुछ है सोनिया टीवी का वॉल्यूम बंद कर लीजिए आप हैलो जी नमस्ते पंडिक जी जै मा भगवती बिटा हाँ है जी नतारीग बताओ बिटा जी डेट ऑफ बर्थ है 9-5-1985 जी समय रात दो बच कर 25 मिन जनमस्तान जनमस्तान वेस्ट बंगाल ओके और मेरे बारे में जनकरी चाहिए थी मेरी शाधी होके जन्सतान हो गया पंडिक भी जो तान हो गया जी और मेरे दो बच्चे है कोई भी मैं अगर काम करूं तो उसकाम में कोई मेरी कुछ भी नहीं मेरे हाथ में लगता कोई फाइदा ही नहीं होता हाथ में पैसा ही नहीं रहता है यहां कहूंगा कि देखो मंगल में बुध चल रहा है आपका और मेन लगन धनूरासी है सूर गरहन दोस है तो इस गरहन दोस का निवारन कराएं और पढ़ाई भी आपकी अधूरी रह गई और घर परिवार से जो मान सम्मान मिलना चाहिए वो बिलकुल से ही नहीं मिल पा रह है तो आप बुद्ध और गुरू दोनों का फास्ट रखें और शूर गरहन दोस की सांती कराएं आप बिदिन ग्यारा से कीस दिन में परिवर्तन देखने लग जाएंगी जी हाँ तो चलिए इन ही खास जानकारियों के साथ कल आज और कल में आज के लिए बस इतना ही आचारे जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए आपको भी बहुत बहुत धन्यबाद और हमारे उन तमाम दर्सकों को बहुत बहुत धन्यबाद जैस आपको बता दें कि अहोई अस्टमी में तो जो प्रियोग आपको बताए गये हैं। पिलाल अभी आप देखिए इसकी एक जलक हमें दीजी इजाज़त नमस्कार अवे जी आपären ये लाल टमोटर के साथ नेमगो और हरी मेज फ्री है गहाँ तीनों एक से बढ़ करें लेकि तीनों के रगो में खून तो एक है अड़ ड्रीम सीरी लेलो जी अमा आ गेठो पेटी है, पेटी हुई है, ये ले बेटा, बच्ची को थोड़ा शहत चटा दे, ये काईदा सही नहीं है, बिल्कुल सही कहा, बच्चे को जन्द के तुरंत बाद सिर्फ मा का पहला पीला गाढ़ा दूद ही दे, शहत या और कुछ नहीं, ये दूद बच्चे को बीमारियो से लड़ने की शक्ती देता, शेशू स्वस्त सालों साल, जब हो सही, शे महीने तक सिर्फ मा का दूद, के अलावा पानी भी, हमारे इंडियन वाल्यूस कितने स्वीट होते हैं न, देखिये, किसी को भी डिस्टरब करना बिल्कुल पसंद, बिल्कुल पसंद नहीं, सो अ además पीज़ा कंडुल खुआ, किसी को दिस्टरब मत करो, और इंडियन वाल्यूस को मैंटियन रखो, विडियो कॉन दीटूएच, पॉ इंडियन वाल्यूस में प्राचीन आयुर्वेद संसार में होने बाली गंभीर से गंभीर बीमारी जैसे कैंसर, लिवर फेलियर, किद्नी फेलियर, पारकिंसन्स, चोडों का दर्द, स्किन, सुराइसिस आदी का सभली लाज करता था आयुर्वेद द्वारा मेरा प्रचार प्रसार्वा